नमस्कार, Focus Live में आप सभी दर्शुकों का बहुत-बहुत स्वागत महतिकास ना गिया। दर्शुकों खास World Hindi Day, Wish for Hindi दिवस के अफसर पर आज इस एपिसोड को हम प्रसारित कर रहे हैं। और इस अफसर के इस विशेफ पर बाचीत करने के लिए हमारे साथ एक बहुत ही उंदा हस्ती है। आप सब ने कई बार उनकी कहानियों को पड़ा, उनकी करताओं को पड़ा खूप सराहा। और कई तो उनसे Columbia University में उनकी Hindi classes भी इटेंड कर चुके हैं। आज मैं भी उनसे कुछ सीखने वाला हूं क्योंकि नाकेवल मैं Hindi प्रेमी हूं। पर मैं भी Hindi का एक स्टूडेंट हूं। और स्टूडेंट होने के नाते मैं एक उनसे गुरू से कुछ सीखता चला जाऊंगा। आज हिंदी पर बात होगी, माबोली की बात होगी। आज हमारे साथ स्टूडेंट में मौजूद है। Columbia University में Hindi पराती बहुत प्रसिद्ध प्रोफेसर, प्रोफेसर सूशन बेदी जी एक प्रसिद्ध नॉवलिस्ट और साथी साथ एक उंदा आक्ट्रस भी। Sushunda Medhi ji, आपका कार्क्रम में बहुत-बहुत सुफ़्ाब धा azka rsukriyaa इचाőं के विष्म नुदि इवसर की मैं शुपकामना है देना चाहूंगा आँ हार, कुछिएक हमारा माम दिली है खुशता वहमारे बश्तू को भी विष्म ही दिवसर कामना है कुछिए जब एक तरह से मिक्स पिलिंग हैं, हिंदी दिवस को नेकर के, कभी-कभी मैं इस तरह सुछती हूँ कि देखिए, अंग्रेजी का दिवस्तु नहीं मनाया जाता, और साली दुनिया में अंग्रेजी खुब बोली जाती है, हम लोग हिंदी का दिवस इसलिए मनाते हैं, क्योंकि हि हिंदी का प्रतिरोध है, बहुत से लोग हैं जो हिंदी को नहीं चाहते, और चूंकि उन्ने सो उन्चास में हिंदी को राजभाशा का पद्वी दी गई, सम्मेधान में, तो फिर ये महसूस किया गया कि बहुत से लोग हैं जोनोंने हिंदी को सम मान दिया है, मान दिया है, कि वो इस देश की भार्षा हो सकती है, क्योंकि हमारी और भी राश्टी भार्षाए हैं, पर हिंदी राज भार्षा भी है, अंग्रेजी के साथ, तो मुझे हमेशा ये लगता था कि खासकर जो बाहर बनाया जाता है, कि तो घुमने घामने का तरीका है, कि लोग मिलते हैं, ए तो एक तरफ तो मुझे ये महसूस होता रहा है, लेकिन अपने देखी हूं कि इतना वाग कुजर गया, सोचिए, और 1953 से हिंदी दिवस मनाया जा रहा है, और एक बात थोड़ी से ये कहना जाती हूं कि वैसे हिंदी दिवस 14 सितंबर को मनाया जाता है, लेकिन पिछले 10-12 स सालों में एक जिसी हिंदुस्तानी है, जो एदाराइज है, भारत जाते थे, तो भारत सबकार को लगा कि एक तरफ तो विश्व पे हिंदी बोली जाती है, और सारे जो विश्व के लोग हैं हिंदुस्तानी, वो इन दिनों जन्वरी के महीने में वहां होते हैं, तो अब 10 जन्मणी को विश्व हिंदी दिवस बनाया जाता है, तो इस तना सी सच बात तो यह है कि यह मेरा अगला सवाल था कि कैसे था कि विश्व हिंदी दिवस पहले सितंबर में मनाया जाता था और अब देखते देखते पिशले कुछ सालों से कृष्लन सा बन गया, एक ऑनकर हि शुलास के साथ मनाया गया मैं आपके नीजी जीवन के बारे में भी बातचीत करना चाहता हूं जैसा कि मैंने कहा कि आज उनसे बहुत कुछ सीखने वाला हूं लेकिन मैं इससे पहले के रोख बातचीत का आपकी और करूँ मैं हिंदी दिवस से जुड़ा हूं और हिंदी भाशा से जुड़ा हूं एक और समाल ये करना चाहता हूं कि हिंदी का जो बदला स्वरूप है आपने सहितिक रूप में भी हिंदी को देखा है और आज उसका आदूनी क करन भी हो रहा है कि टक्ट की स्थर के ओपर टिकनलोजी में भी हिंदी को इस्तिमाल किया जाता है और जब दूसरी से तीसरी से चौरती पीडी दर पीडी हिंदी बदल रही है उसका सुरूप बदलता जा रहा है तो ये बदलाव आया कुरसी से चेर लिए लुग्या हुग पूच में हमारे लहजे में बोलचाल में उसको एक हिंदी प्रोफेसर किस तरह से देखता है देखे वैसे तो मैं शुद्ध हिंदी को बनाये रखने के उसमें हप में नहीं हूं और मुझे लगता है कि हिंदी का विकास होते रहना चाहिए और जो बाहर से शब्द आते हैं उ इस तरह से हिंदी में भी अगर अर्भी, फार्सी और दूसरी भार्षाओं के शब्द आते हैं तो बहुत अच्छी बात है लेकिन थुरी तकलीफ होती है जब मैं देखती हूं कि हम खाली जो ग्रामर है वो हिंदी की रखते हैं और वाकिर सारी जो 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 शब्दावरी है तो वो उस तरह से तो भार्षा की जो अपनी अभिवेंजना शक्ती है अपनी जो एक्सप्रेस करने की जो शक्ती है वो तो नर्स होती जाएगी लोग इस्तिमाली नी करेंगे हिंदी के शब्दों का तो जब बहुत ज़्यादा लोग अंग्रेजी एक चोड़े से अंदराल के बाद हम हाजर हैं फोकस लाइव के साथ और हमारे साथ आज चूड़ी में मौझूद है क्लाम्बिय यूनिवर्सिटी में हिंदी पढ़ाती प्रोफेसर सूशम बेदी जी प्रोफेसर जी आपका एक बार फिर से कारिकर में सूशम जी आपका का लाइव कारिकर में है और समय यू भागता है तो मैं जट्पट आपके जीवन की और आपकी लेखन की और बढ़ना चाहता हूं और इस वक्स आप हमें स्टूडियो में कॉल कर सकते हैं 7326501100 पर और सुशम बेदी जी से बाचीव कर सकते हैं मुझे कुछ अपने बतौर नॉवलिस्ट बतौर लेखक लेकी का होने के नाते उस बारे में कुछ बाता है कि इस तरह से सिलसला शुरू हूँ आप हिंदुस्तान में भी पढ़ाती नहीं और बहां से कहानिया लिखने का सिलसला शुरू हूँ बताया बात यह है कि मुझे मेरी हिंदी क्योंकि मैं पंजाबी हूँ वैसे तो मैं लखनौ में थे हम लोग तो लखनौ में मेरी तिलचस्पी शी रूगी मैं वहां पर रेडियो जाती थी तो वहां लेकों से मिली अम्रिटा नागर और यश्पाल यह लोग सब वही होते थे मैं बात कर रही हूँ उन् तब मुझे हिंदी का शौक चाहा था तो मैं तब ही से लिखने लग गई थी पहले खासकर आटवी नमी और तस्वी क्लास में लिखा था और कविताओं की एक किताब लिखी थी जो उसके बार में दिली चली गई पढ़ने के लिए कोलेज में दिली में किया तो वहां पर हम थी तब में अचेयर हो थे लिखने में कहानिया और तो हमें इंटर कॉलज जो कॉंप्रटेशन होते हैं उनमें प्रेज़ा जाता था तो हम लोग मतलब तब खास और एक तम गंभीरता से लिखा करते थे तो कहानियों में पुरुषकार आट आश्र आख जानते हैं लोगों मेंु 이 paral प्रें तो प्रुशकास एज लिखना और अच्छी कारी क्रिफ जो में, कारीक्रयम चैहि लिखना के go वह दिलज्टें भागे ताला निए, इसलिकाः बाद साथी इंटार निए एको बातन आप खेंट एक थे तो इस जानी के बार जाना चाहता हुए मैं पहले नेटे इस जुए मारे साथ हैं, क्या सवाल है आपका हमके लिए? सवाल है, हमें पिस इसे इसे घरने हैं पर हिंजी बास इसनी ज़्दूरी है, कि जो पैरंस यहां बज्चे को ग्रोग कर रहे हैं, इस जोटे हैं, तो हिंजी मोवी देखे हैं, इसक परी करें एहां है निए आठको एकोदीतों में परदी आहें । इसे क्ण tu courage बोलता है जी तो अगरेंट को रेेच करने ने जशा रहा है है लिए तो थिलिए जी के इसक वहाँ जचिए यहां तो क्टें जबिए हो समय यहां फिल्टों को फिल्टों यह जो आपके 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 बिल्कुल सच है कि भाशा जो है हमारे गर्तित में की पहजान है अगर भाशा नहीं होगी तो हमारी पहजान भी नहीं अगर धीरे धीरे जुंगली होती चले जाएगी आपके पहले तो युनिवेस्टी में ही अमरीका में 1947 देश आजाद भारत आजाद होने के बाद से यहां पर हिंदी सिखाए जाने लगी और पैंसल्वेनिया में सबसे पहले हिंदी का प्रोग्राम था जहां हैं लेकिन मैं यह बताना चाहती हूँ के अब तक युनिवेस्टियों में और कॉलेजों में हिंदी के प्रोग्राम शुरू हुए जहां कॉलेज में बहुँ के बच्चे यंग लड़के-लड़किया सी सरकार की मादब से उनकी पंदिंग से स्टार टॉक प्रोग्राम शुरू हुआ है और वो स्टार टॉक प्रोग्राम सब छोटे शहरों के लिए छोटे कॉलेजों के लिए स्कूलों के लिए है जहां खासकर गर्मियों में बच्चों के लिए प्रोग्राम किया जाते हैं और बहुत से बच्चे आते भी हैं और आप भी अपनी कम्यूनिटी में प्रेके बात फोकस लाइब में आप सब की दर्शनों पाई पाइब बहुत बहुत स्वारत आज हमारे स्टूडी में मौजूद है प्रफेसर सुशुम पहिदी जी जिनसे हम विश्परिंगी दिवस के अफसर पर हिंदी की सब्सक्राइब हो रही हैं अब यहां से आगे उनक के बारे में बातचीत होगी और साथ ही साथ क्योंकि वह एक उंदा अभिनेत्री भी है तो उनकी एक्टिंग के बारे में भी बातचीत होगी आपका फिर सुशुम जी कायकर में बहुत-बहुत स्वागत मुझे बताया चाहरा कि काफी कॉलर्स हैं जो आप से बात करना चाह आपका क्या सवाल है प्रोफेसर सुशुम डेदी जी के लिए जी हिंदी का रंग और मिठास कि किस तरह सुशुम जाच जो है हिंदी का मिजाच बहुत कुछ बहुत कुछ उर्दू जयसा भी कुटा है मैं इसके ये बात के रही हूँ कि दौ शल मैं इस बारे में लिख्मप्रे भी है कि मुझे զियुप अगर अगे अगर जो मिठास उर्दू में है वही ही ही हार। जो उर्दू के आते हैं वो अपने और रंगत लाते हैं। हंदी में। और हंदी में मिठास नर्णति disrupt में ही और आपको मालूम है करके मिलत है। लेकिन अजी भी रंग है उसमें और उसके साथ जब कविता मिर जाती है और कविता की मिठास जो है जो मीचे मीचे शब्थ है वो इसके साथ ही हिंदी में जहां पर मिठास है वहीं पर हिंदी में खढ़ापन भी है एक रुखापन भी है और अगर उसमें नारे बाजी करनी हो या उसमें अखर बाते भी कहनी हो जैसे कि कभीर की हिंदी है तो वो सब भी हिंदी अपने में मिठा खटा करवा नमकीन सब कुछ समा लेती है सब तरहां का मिज़ाज लिए विखें हैं हमारे साथ पंसिल्वेनिया से जुड़ने के लिए आलेंट टाउन से बहुत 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 धन्यवाद मैं सुशुटी बात हवन की करना चाहता हूं यह किताब आपकी पहली किताब और कई भाशाओं में छपी है क्या विशेश रह पर तो आप कह सकते हैं कि यह जो भारती आवासी है उनकी कहानी है लेकिन बहुत कुछ जो मैंने अपने नजदी की लोगों के साथ महसूस किया खुद महसूस किया जब यहां क्योंकि मैं नई नई दब अमरीका आए थी तो आपके आपका जो अनुभव होता है उसमें एक करती है तो बहुत कुछ अपने मित्रों परिवार सब के साथ देखते हुए एक दिन मैं मेरी दहन हवन करती है तो मैं ऐसे ही एक दिन सब कुछ जैल हो गया कहानी बगती गई और उस हावन में मुझे एकदम पुरा का पुरा उपन्यास एक तरह से दिमाग में आया और फिर मैंने इसको लिखना शुरू किया एक जो खास आपके लेकन की विशेष्टा मैंने देखी है कि ओविसली जैसे कि कहते हैं वैसे तो सिनमा इस अफ रिफलेक्शन आफ साइटी और सुसाइटी से प्रिद्ना पाती है और यह बात आपके लेकन पर नजर आदिये कि आपने साउधेशन डैस्पुरा की इव्दगिर्द की कहानी को जैसे कि आप निशेशन देख रहे हैं कि किस तरह से वह रह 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 हैं उठ र स्टाइल में आपने उनको लिखा है क्या ये वज़ा मैं कह सकता हूं कि जो लोगप्रेता या प्यास नहीं आपको प्रशंसकों से मिला ये एक वज़ा थी मुझे लगता है कि मैं हवन की बात जरूरी हवन नियॉक युनिवस्टी में बात्चीत को जाले लखे हैं फोकस्लाइब में आपका इस्पालत है कौन बोल रहे है कहा बोल रहे हैं कहा बोल रहे हैं मौनिका वेल्कम पिड़ी प्रोग्रम थैक यू सो मुझ फोलिग इन बात फोकस्लाइब आज विश्म हिंदी दिवस के अफसर पर हम प्रफेसर सुष्प बेदी जी से बात कर रहे हैं क्या सवाल है आपका क्या है कि एक और छोड़े से अंतराल के बाद हम हाजिर एक बार फिर से कॉलंबिया लिवासिटी में हिंदी पढ़ाती मश्रूर हिंदी प्रोफेसर सुष्प बेदी जी के साथ एक उंदा विनेत्री भी हैं लेकी का भी है कारिकर में आपका इक बार फिर से बहुत बहुत सबागत ब्रेक से पहले कॉलर्स की बड़े अच्छे सवाल थे और कहीं ना कहीं उन सवालों के बीच मेरा जो सबाल था कि आप सावदेशन डायस्कुरा को लेकर कि आपने काफी कुछ लिखा और उससे आपको जो प्यार से यहां की डायस्कुरा से मिला क्या वोग्य वजा हैं तो आपको लगातार प्रेणना चाहिए होती है तो फिर प्रेणना की वज़ा बनते हैं लोग पाठकों की चिठ्छियां उनकी इमेल्स बहुत सी चीज़े हैं जो आपको लगता है कि आपको पढ़ा जा रहा है और आप एक तरह से अपने लेखन को लेके और गंभीर हो अगर उनकी कुछ बातें अगर उनकी कहीं तो जैसे मेरे मेरे पती मेरे बेटी को वारी जिखा रहे थे तो वो उसको कह रहे थे कि शड़क की लाय होती है तो उसको समयता चाहिए तुम्हें और मुझे लगा कि मुझे एक मेटाफर मिल गया है और मैंने कहानी लिखी वो ए और में अगरा चाहिए तो उसका नाम रखा सड़क की लाय और वो सारी कहांनी जो है वो एक तरह से सड़क की लाय के माध्यम से जीवन की लाय को समझने की कहानी है तो यह वो जाती है और मैं बदाना चाहूंगा है कि बहुत से दर्शिकों को यू तो मालुम है लेकि जिनक जो इन्डियास्परा की जुड़ी जो फिल्में हैं जिनको प्रॉस ऑर सिर्मा कहते हैं उनमें भी कर चुकी हैं और और ऑफ ब्रॉडबे शो भी कर चुकी हैं और कर रही है और सबसे बड़ी बात है कि बहुत अच्छी इनसान है पूरवात वेदी उसके लिए आपको बहुत सारी बदाई में देख रहा हूं कि मा का दिल कैसे बागवाब बजाता है बेटी के लिए जो है उनकी प्रशंसा सुन करके मैं आपको अगले कॉलर की और बातचीत करता हूं और फिर आपके एक्टिंग करियर की बारे में भी बात करेंगे फोकस लाइब में आपका स्वाग वे करें उनका क्या है को है चीख वांट इसके बिना उनका घुजारा कहाँ है अचा रहा है !! मुझे मुझे क्या हुआ आप काया कि आप डॉक्ति नहीं दोक्र हैं हमारे स्माज का एक सच यह बाट तो माननी पड़ेगी और जैसे की प्रफेसर बेइदिश विकारी हैं के सीखना चाहिए जिसंगं लें आए जी कमरें जी बिल्कुल ही आपका पूर्ता रूप से से माला भाशा यह अनियत और यह को और अपनाया भी चाहिए उनको जाहिए और हमारी सकुर्सक्राइब प HEY जानकी हा शंबाद से देना चाहिए इस जब शेखाओं गर जाना पराना जाला रहा है तो अंग्रेजी तो मैं मानती हो भी सीखते ही हैं खासकर हिंदुस्तानी बच्छे तो मैंने देखा है हमेशा क्योंकि मैं बच्छों का और बड़े नहीं सीखते यहां बड़े ओने के बाद आते हैं तो लेकिन हमारे बच्छे लिए उन्टो स्कूल में जाते ही लगता है हिंदुस्तानी चीखने लगता है बच्छों के अपने बच्छों के लिए जिव एक पूरा एक स्काव बना कर रखना पड़ता है उस बहुत अच्छी बात पर ही डॉक्टर शीरा आपकी हमारे साथ कोगस्लाइब में तुने के आपका बहुत बहुत धन्यवाद नाब इससे पहले कि हम प्रोफेसर सुशु बेदी जी के लिखन की और वापस की और ही बात करते रहें एक नज़र उनके एक्टिंग करियर पर भी डालते हैं जैसे कई मेंस्ट्रीम टेलविशन सीरीज रही हैं जिसके अंदर उन्होंने कई जगां पर अपने अभीने की छाप छोड़ी है उसके अतरिक क्रॉसोवर स्टेमा और यहां पर बनते हुए कई फिल्मों में उन्होंने काम किया है एक जलक एक सीन से आप समझ जाएंगे कि उन ईब एक स्टेम पारी कि पारी के जाएंगे कि अच्छली मुझेव पर पर ऐसो आप बादेख बात बाता है आपने प्रवासी भारती समधाय का नाम रॉशन किया और अभिनेत्री भी में स्ट्रीम टेलेविशन में अपने अपने पिछाब छोड़ी हम सब का हम सब को गौर्वामिद किया बहुत अच्छा लग रहा है आप से बारचीत का सिलसरा जारी रेखेंगे इंचोरे से ब्रेक क आप तमाम दर्शक भी देखते रहें फोकस लाइब बहुत जल्द हमाजिनों पर आप सब्सक्राइब आप से बहुत-बहुत स्वागत में आज हमारे साथ स्टूडी में मौजूद है प्रोफेसर सूशन वेदी जी एक प्रसिद अविनेत्री और साथी साथ मशूर लेकी क अच्छे सवाल बहुत चलता चलता चला रहा है ब्रेक से पहले हमने आपके आपके आक्टिंग की जो मैं कहुंगा के क्लिप्स को देखा एकसर्प्स को देखा बहुत एंज्वाइग बहुत से ऐसे यहां पर प्रवासी भारती हैं जो प्रयास कर रहे हैं मेंस्ट्रीम तल्विजन में फिल्मों में कदम रखने के लिए और कई बार ऐसा होता है कि वह अपनी ओरिजनालिटी को भूल बैठते हैं आपने जो किरदार किया मैं एक क्लिप और मैं व्यूवस को दिखाना चाहता हूं और रोयल पेंस का जहां पर र अपना जाखना पूल झैंक अपना है तो कही ऐसे TV serials रहे जिन में आपने किया, the beauty about your acting I would say or I would like to give you as a compliment is you kept yourself original, ऐसा नहीं कि आपने accent लाने की कोशिश करी या आपने आपको Indian-American दिखाने की कोशिश करी you kept the way you are and that's what was the beauty of the role that you portrayed पर बहुत से यहां पर जो रहते हैं प्रवासी भारते जब मेंस्ट्रीम टेलविजन या उसमें कदम रखते हैं तो अपनी originality को खो बैठते हैं और कुछ और बनने की कोशिश करते हैं क्या सुजाब रहेगा आपका? मुझे लगता है की बहत कुछ यह होती है यहां की मांग होती है और जिसमे आपको मालु है कि यह वो क्न्फुुशन भी कहते हैं और गष्मालो रहता है बहुत लेकिन यहां का जो आर्टिस्ट है वैसे वो पूरा का पूरा आप लिकी ही बनना चाहता है। मुझे लगता है कि हमारे इन यंग लोगों के लिए बहुत जरूरी है कि हमारी कहानिया लिखें। मतलब हिंदुस्तानी जैसे यह रहते हैं या उससे जुड़ी साथेशन डायस्पवरा की कहानिया और उनकी जंदगी की कहानिया हो तो एक तरह से यह उनके लिए सहज होगा और ऐसा कुछ बहुत कम है और उनको अम्रीकी उसमें जो भी यहां के रोल्स हैं वो अदा करने होते हैं लेकिन अगर वो खुद हो सके और अपने लिए खुद कहानिया लिख सके तो थोड़ा बहुत हो रहा है लेकिन उससा तक नहीं हो रहा है तो एक तरह से पूरा का पूरा जो एक्स्प्रेशन है वो हमारे यंग आर्टिस को यहां मिल सकता है उससे काफी उनको वेटेश क काफी मनोबल भी बढ़ेगा विद्कुल सुष्ण जी लगब तीन चार मिनट बचें कारिकरों खत्म होने के लिए कॉलर्स का सिलसला भी भी जानी है एक कॉल लेते हैं निवेदन आपसे हैं कि छोटा अंसर रखिए गा और आखरी सवाल से बातचीत को खत्म करेंगे आपक जली जली बता ही क्या समाध है यह था है जी उनको बड़े कर्शू तरते हैं वो अमेरिका भी पदर चाहते हैं जी को घु घुण जाते हैं जी जी अ पावां को भी अपरे बच्चों के साफ बजलना पड़ेता है यह थोगा सा विशे से अलग एक सवाल है लेकिन विचाल मैं जाओंगा प्रफेसर सावापी कुछ कहना जाएंगे तो बात यह है कि मुलता क्योंकि हमारे हमारे बच्चे दो दुन्याओं में रहते हैं एक दुन दुनिया उनकी वहार की दुनिया होती है और दोनों दुनियाओं में बहुत फरक है तो इसलिए कई हादसे होते हैं हमारे बच्चों के साथ लेकिन जो काम हमने करना है अपने बच्चों के लिए जो माबाप में करना है वो है उनकी जिदुरी में एक संदोलन बिठाने का तो कुछ वहां का और कुछ यहां का दोनों का fusion अच्छा होगा तब भी खाना अच्छा मिलता है आपको रेस्ट्राव में फ्यूजन रेस्ट्राव में नहीं तो बहुत बात वेकार लगता है ना कि यह क्या अक्रास बना है अप्रमेशर सुश्म वक्त हाथ से निकलता जा रह नभूम की रस कथा उसके अतरिक तीसरी आंख उनकी एक बहुत ही उंदा उनकी किताब है हम उनके बारे में ही आज जादा बात हो पाई और उसके बाद जो है पानी केरा बुदबुदा यह जो नॉवल है मैं चाहूंगा कि आर टीम कें स्विच तो इस पर्टिकुलर लिगे निए